आपका सौगत है हमारे इस नए वीडियो में, आपका भी जिम गए होंगे या फिर आपने कभी रजिस्टन्स ट्रेनिंग करी होगी, तो आपके पार्टनर या आपके ट्रेनर ने ये ज़रूर बोला होगा, कि आप वे प्रोटीन पाउडर ले लिजिए, जिससे आपकी जो मस से काम करता है, और हम ये देखेंगे कि इसके उपर जो रिसर्च हुई है, उसमें क्या कहा गया है कि इससे जो मसल बिल्ड है वो होता है कि नहीं, तो हम अपने वीडियो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं, वे एक सोर्स और प्रोटीन है जो कि मिल्क में पाये जाता है, और जब हम मिल्क में रेनेंट नाम का एक एंगजाइम डालते हैं, तो मिल्क दो कॉंसिटूट में डिवाइट हो जाता है, तो जो पहला पार्ट रहता है, वो सैमी सॉलेड यानि कट की तरह रहता है, जिससे हम चीज या बागी सारे डेरी प्रोड़क्ट बना सकते हैं, औ जो दूसरा पार्ट रहता है, वो लिक्विट रहता है, जिसको हम वे बोलते हैं, और इसको पैस्चराइज और ड्राय करने के बाद ही हमारा प्रोटीन पाउडर बनता है, अब हम जानते हैं, जब भी हम कोई रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करते हैं, तो हमें जादा प्रोटी यानि hypertrophy तो अगर हम सर्म muscles की बात करें तो हमारी जो body है वो नए muscle cells नहीं बना पाती तो हमारी body को muscle hypertrophy पे ही depend होना पड़ता है अब अगर हम muscles का microscopic view देखें तो उसमें हमें एक thread like structure देखने को मिलेगा जिसे हम myofibrils भी कहते हैं तो ये जो myofibrils रहते हैं जब वो संख्या में बढ़ते हैं या फिर इनकी length बढ़ती है तो जो हमारे muscle का size है वो भी increase होता है और जो उसकी strength है वो भी increase होती है अब जो ये muscle hypertrophy है उसको कैसे बढ़ा है तो इसको समझने के एक simple सा तरीका है जो muscle protein synthesis रहता है वो हमेशा muscle protein breakdown से ज़ादा होना चाहिए अब ये जो muscle protein synthesis है वो सिर्फ दो चीजों से बढ़ता है या तो आप अपने routine में resistance training include करें या फिर आप अपने diet में ज़ादा protein sources add करें तो दोस्तो जब भी आपको resistance training करते हैं तो जो आपका muscle protein breakdown है वो बढ़ता है तो आपको इसका counter करने के लिए आपका अपनी diet में protein बढ़ाना रहता है जिससे जो आपका muscle protein synthesis है वो आपके muscle protein breakdown से ज़ादा रहे अब जो भी कोई एक normal इंसान रहता है जो की ज़ादा physical activity नहीं करता उसको दिन भर में 0.8 gram protein चाहिए रहता है पर kilo weight पे यानि अगर आपका weight 60 है तो आपको 48 gram protein चाहिए रहेगा पूरे दिन भर में लेकिन अगर आपको इस resistance training करते हैं तो जो आपकी protein requirement है वो बहुत ज़ादा बढ़ जाती है यानि आपको 1.4 से लेके 2.2 gram पर kilo weight protein लेना पड़ेगा यानि अगर आपका weight 60 है तो आपको लग भग 90 gram protein लेना पड़ेगा पूरे दिन भर में तो दोस्तो अब हम अपने main सवाल पे आते हैं कि जो weight protein है उससे सही में क्या muscle build होती है और जो आपकी strength level है वो पढ़ती है की नहीं तो दोस्तो 2017 बिटिश जनरल में एक research publish हुई जो की protein supplement के उपर सबसे बड़ी research थी जिसमें 2000 लोगों पे ये research करी गई थी इस research में लोगों को दो भागों में बाटा गया जो पहला group था उसको protein supplement दिया गया और जो दुसरा group था उसको protein supplement नहीं दिया गया तो जिन लोगों पे ये research करी गई थी उनको पहले से 1.4 ग्राम protein दिया गया था पर किलो body weight पे यानि कोई 70 किलो का इंसान है तो उसको 105 ग्राम protein दिया गया था नॉर्मल food sources से और 36 ग्राम additional protein दिया गया था supplements से ये जो research है वो 13 हफतों तक चली थी और हर हफते में 3 workout session थे जिसमें हर एक workout session में 7 exercise थी जिसके 4-4 set लगाने थे और जब ये research complete हुई तो इसके result में ये आया है कि जो protein supplements हैं वो आपकी strength improve करते हैं और जो आपकी lean body mass है जो आपका lean body muscle mass है वो भी increase होता है लेकिन दोस्तों जो सबसे जादा notice करने वाली बात है वो ये है कि कितना improvement देखने को मिला तो जिस group को protein supplement नहीं दिया गया था उसका one rep max एक particular exercise में 27 kg से बढ़ा और जिस group को protein supplement दिया गया था उसका जो one rep max है वो 29.5 kg से बढ़ा यानि जिस group को protein supplement दिया गया था और जिस group को protein supplement नहीं दिया गया था उनके बीच का अंतर से 2.5 kg ही था यानि सिर्फ 9% का improvement और अगर हम total body muscle mass की बात करें lean muscle mass की बात करें तो जो जिस group को protein supplement नहीं दिया गया था उसका जो overall lean body mass है वो सिर्फ 1.1 kg से बढ़ा और जिस group को protein supplement दिया गया था उसका जो lean body mass है वो 1.4 kg से बढ़ा यानि इसमें लगभग 27% का increase आया तो दोस्तों आखिरकार हम कह सकते हैं कि यह जो wave protein रहता है वो आपका जो muscle mass है वो increase करेगा और जो आपकी muscle strength है वो भी increase करेगा लेकिन जो increase है वो बहुत ही जादा drastic नहीं होगा और अगर आपका budget जादा नहीं है और आप अपने पैसे wave protein पे खर्च नहीं कर सकते तो उसमें आप अपनी daily diet लेके जिसमें आपके natural food sources हैं और natural protein sources हैं उसको लेके भी आप अपना एक अच्छा खासा muscle mass बना सकते हैं और अपनी strength भी improve कर सकते हैं तो दोस्तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगाओगा और आपको कुछ सीखने को मिलाओगा अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो इस वीडियो को लाइक करिए अगर आपको ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को subscribe करिए मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाता रहूँगा तो मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक लिए धन्यवाद